हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम एटमस्को के IPO के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि इस IPO के अंदर आपको कितना लिस्टिंग गेन मिल सकता है और आपको इस IPO के अंदर अप्लाई करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये कंपनी क्या काम करती है। देखिए, जो कंपनी है 94 में ये कंपनी स्टार्ट हुई है, यानी कि लगभग अगर हम देखेंगे तो 30 साल ये कंपनी को स्टार्ट हुए हो चुके हैं। देखिए, जो कंपनी है, कंपनी में यहाँ पे ईपी से ईपीसी से रिगार्डिंग जो यहाँ पे सर्विसेज होती है, यानी कि जो आजकल जो सोलर पैनल्स हो गया या फिर उसके अलावा रिगार्डिंग जो कंस्ट्रक्शन की जो सर्विसेज होती है, तो वो ये कंपनी हमें प्रोवाइड करवाती हुई नजर आती है। और उसके अलावा जो फेरस और जो नॉन फेरस सेक्टर्स होते हैं, तो उनके अंदर जो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट से रिगार्डिंग जो सर्विसेज होती है, वो भी ये कंपनी हमें प्रोवाइड करवाती हुई नजर आती है। और उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर से रिगार्डिंग यहाँ पे जो भी यहाँ पे प्रोडक्ट यूज किए जाते हैं तो वो भी ये कंपनी हमें बनाती हुई नजर आती है। अगर हम कंपनी के कुछ प्रोडक्ट की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे रेलवे के जो गिर्डर्स होते हैं वो ये कंपनी हमें बनाती हुई नजर आती है। कॉलम्स हो गया, फिर उसके अलावा अगर हम देखेंगे बोल्टेड जो स्ट्रक्चर्स होते हैं, इक्विपमेंट्स हो गए, फिर उसके अलावा जो वाटर ट्रीटमेंट के जो प्लांट्स वगैरह होते हैं तो वो ये कंपनी हमें बनाती हुई नजर आती है। अगर हम कंपनी के प्रोडक्ट की अगर हम बात करेंगे तो देखिए, जो भी कोई पावर प्लांट अगर कोई भी पावर प्लांट अगर बनता है तो उसमें कंपनी के प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट रहती है। स्टील प्लांट हो गया, रेलवेज हो गया, या फिर रेलवेज के अंदर जो भी यहाँ पे ब्रिजेज वगैरह बनते हैं तो उसके अंदर यहाँ पे कंपनी के प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट रहती है। और उसके अलावा अगर हम बात करेंगे कोई भी सीमेंट प्लांट बनता है या फिर केमिकल्स वगैरह होते हैं तो उसके अंदर यहाँ पे कंपनी के प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट रहती है। उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो अभी करंटली कंपनी के चौदह ऑनगोइंग प्रोजेक्ट हमें अभी चलते हुए नजर आ रहे हैं। तो डेफिनेटली जब आने वाले टाइम पे ये कंपनी के प्रोजेक्ट हमें कंप्लीट होते हुए नजर आएंगे तो कहीं ना कहीं वहाँ पे कंपनी के रेवेन्यू के विजिबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करेंगे तो रेवेन्यू विजिबिलिटी हमें यहाँ पे कंपनी का अच्छा नजर आता है। और उसके अलावा अगर हम यहाँ पे बात करेंगे तो यहाँ पे कंपनी का रेवेन्यू के बारे में तो हम बाद में बात करेंगे, लेकिन अगर हम कंपनी के मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की अगर हम बात करेंगे तो दो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हमें यहाँ पे कंपनी की नजर आती है। दोनों ही मैन्युफैक्चरिंग यूनिट कंपनी की हमें यहाँ पे छत्तीसगढ़ में नजर आती है। अगर हम यहाँ पे कंपनी के IPO के ऑब्जेक्टिव के बारे में अगर हम बात करेंगे, यानी कि जो IPO से कंपनी को पैसा मिलने वाला है उसे कंपनी कैसे यूटिलाइज करने वाली है, तो देखिए यहाँ पे एक तो पहले रीजन की अगर हम बात करेंगे तो वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट, यानी कि जो डेली टू डेली कैश के रिक्वायरमेंट होते हैं तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पे कंपनी का IPO में आता हुआ नजर आ रहा है। और उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे कंपनी ने कुछ लोन्स वगैरह यहाँ पे कंपनी ने ले, ले रखे हैं तो उसको यहाँ पे कंपनी रिपे करने वाली है, तो उसको रिपे करने के रिगार्डिंग यहाँ पे कंपनी का IPO में आता हुआ नजर आ रहा है। और बाकी अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे IPO से रिलेटेड यहाँ पे जो कंपनी का एक्सपेंसेस लगने वाले हैं वो भी कंपनी हमें इसी से यूटिलाइज करती हुई नजर आएगी। अगर हम यहाँ पे कंपनी के प्रमोटर्स की अगर हम बात करेंगे तो देखिए सुब्रमण्यम स्वामीनाथन अय्यर जी हमें यहाँ पे कंपनी के प्रमोटर नजर आते हैं। उसके अलावा वेंकटरमन गणेशन जी, फिर जयासुधा अय्यर जी और एपेक्स स्टील एंड टेक्नोलॉजी करके ये हमें यहाँ पे कंपनी के प्रमोटर यहाँ पे नजर आते हैं। तो कहने की देखा जाए तो मेरे ख्याल से यहाँ पे साउथ के प्रमोटर हमें यहाँ पे ये कंपनी के नजर आते हैं। अगर हम कंपनी के फाइनेंशियल्स की अगर हम बात करेंगे तो 2021 में लगभग 69 करोड़ के लगभग का कंपनी का रेवेन्यू का नंबर था। फिर ये नंबर में 94 करोड़ के लगभग होता हुआ नजर आया था। तो 21 से 22 के कंपैरिजन में अगर हम देखेंगे तो क्योंकि इतनी ज़्यादा ग्रोथ नहीं है, क्योंकि 2021 में लगभग छः महीने के लगभग हमने कोविड देखा है। लेकिन अगर हम दो के नंबर की अगर हम बात करेंगे लगभग 242 करोड़ के लगभग ये नंबर हमें यहाँ पे होता हुआ नजर आया है। ये ऑलमोस्ट अगर हम देखेंगे तो ढाई गुना कंपनी का रेवेन्यू का नंबर हमें यहाँ पे बढ़ता हुआ नजर आया है। लेकिन अगर हम अभी फिर से अगर हम देखेंगे तो अभी यहाँ पे पांच महीने के लगभग यहाँ पे कंपनी का नंबर हमें देखने को मिलता है, तो ये 67 करोड़ के लगभग का नंबर हमें यहाँ पे नजर आता है। यानी कि अभी जो पांच महीने के नंबर के हिसाब से अगर हम देखेंगे लगभग चौदह करोड़ के लगभग का रन रेट यहाँ पे कंपनी का हमें चलता हुआ नजर आ रहा है, जो कि इंडिकेशन दे रहा है कि लगभग 170 करोड़ के लगभग का यहाँ पे एनुअलाइज रेवेन्यू कंपनी का यहाँ पे ये फाइनेंशियल ईयर में हो सकता है। लेकिन देखिए जो मोस्टली अगर हम देखेंगे हाँ जितनी भी ईपीसी कंपनीज हो गई या फिर जितने भी पावर प्लांट की अगर हम बात करेंगे तो सेकंड हमारा हाफ फाइनेंशियल ईयर होता है, यानी कि जो अक्टूबर से लेके जो मार्च वाला फाइनेंशियल ईयर होता है, यानी कि ये जो लास्ट सेकंड हाफ ईयर होता है, तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्रोजेक्ट का जो इंप्लीमेंटेशन होता है वो तब होता है। क्योंकि अगर हम बाकी अगर हम देखेंगे अप्रैल से लेकर जो सितंबर वाला जो महीना होता है तो वहाँ पर गर्मी काफ़ी ज़्यादा होती है और बारिश काफ़ी ज़्यादा होती है, तो इतना ज़्यादा जो प्रोजेक्ट का जो इंप्लीमेंटेशन होता है वो जब इतना नहीं हो पाता है। अब अगर हम यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो देखिए 69 करोड़ के रेवेन्यू पे हार्डली 60 लाख रुपए के लगभग का नंबर हमें यहाँ पे नजर आता है। फिर 94 करोड़ के रेवेन्यू पे लगभग 3 करोड़ के लगभग का प्रॉफिट का नंबर हमें यहाँ पे नजर आता है। और अभी अगर हम देखेंगे तो 242 करोड़ के रेवेन्यू पे लगभग 12 करोड़ के लगभग का प्रॉफिट यहाँ पे कंपनी ने कमाया है। और अभी अगर हम देखेंगे तो 6 करोड़ के लगभग का प्रॉफिट हमें कंपनी का नजर आता है। और मुझे लगता है कि जो कहीं ना कहीं पिछले साल के लगभग जितना कंपनी का रेवेन्यू का नंबर था उससे ज़्यादा यहाँ पे कंपनी का रेवेन्यू का नंबर हो सकता है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखिए जो मोस्टली यहाँ पे ईपीसी कंपनीज होती है तो इनका जो मेन इंप्लीमेंटेशन होता है वो बचे हुए दो क्वार्टर के अंदर ही होता है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे लगता है कि यहाँ पे पूरे साल की लगभग पंद्रह करोड़ के लगभग की अर्निंग यहाँ पे कंपनी की हो सकती है। अब वो तो कंपनी के नंबर्स आएंगे उसके बाद ही हमें यहाँ पे पता चलेगा। अब अगर हम यहाँ पे IPO की डिटेल्स के बारे में अगर हम बात करेंगे तो देखिए 15 फरवरी को ये IPO में स्टार्ट होता हुआ नजर आएगा और 20 फरवरी को ये IPO में क्लोज होता हुआ नजर आएगा। यहाँ पे सेवेंटी सेवन रुपीज़ पर शेयर पे कंपनी हमें शेयर देती हुई नजर आ रही है। सोलह सौ शेयर्स का हमें यहाँ पे लॉट नजर आता है, यानी कि I think एक लॉट को अप्लाई करने के लिए अराउंड एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये आपको यहाँ पे लगने वाली हैं। अब अगर हम इस साइज की अगर हम बात करेंगे तो अराउंड fifty six crore twenty five lakh rupees के लगभग का IPO में यहाँ पे नजर आता है और जिसमें अराउंड फिफ्टी परसेंट के लगभग का रिटेल कोटा है, यानी कि लगभग अट्ठाईस करोड़ के लगभग का रिटेल कोटा में यहाँ पे कंपनी का नजर आता है। और ये कंपनी की अगर हम फ्रेश इशू की अगर हम बात करेंगे तो forty two crore twenty lakh rupees के लगभग का फ्रेश इशू हमें यहाँ पे नजर आता है, यानी कि ये जो पैसा ये कंपनी के पास में हमें जाता हुआ नजर आएगा। और बाकी अगर हम चौदह करोड़ की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर ये ऑफर फॉर सेल है, तो ये पैसा कंपनी के प्रमोटर्स और यहाँ पे जो एपेक्स स्टील करके एक प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टर है उनके पास में हमें ये जाता हुआ नजर आएगा। अगर हम लिस्टिंग की अगर हम बात करेंगे तो एनएसई के एसएमई प्लेटफॉर्म पे ये कंपनी हमें लिस्ट होती हुई नजर आएगी। अब अगर हम एट the end अगर हम टाइम टेबल के बारे में अगर हम बात करेंगे तो देखिए इक्कीस तारीख को आपको पता चल जाएगा कि आपको अलॉटमेंट मिला ही, यानी कि अलॉटमेंट नहीं मिलता तो बाईस तारीख को रिफंड मिल जाएगा और बाईस तारीख को आपके डीमेट अकाउंट में शेयर आ जाएंगे अगर आपको अलॉटमेंट मिलता है, और तेईस तारीख को ये कंपनी हमें लिस्ट होती हुई नजर आएगी।
अब एट the and अगर हम वैल्यूएशन के पैरामीटर्स की अगर हम बात करेंगे तो देखिए लगभग 190 करोड़ के मार्केट कैप पे ये कंपनी का IPO में आता हुआ नजर आ रहा है। तो अगर हम ये साल की 15 करोड़ के लगभग की अर्निंग अगर ये कंपनी की मान के चलते तो उसके हिसाब से अगर हम देखेंगे तो लगभग तेरह के पी रेशियो पे ये कंपनी का IPO में आता हुआ नजर आ रहा है। वैल्यूएशन वाइज अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे कंपनी का वैल्यूएशन हमें अंडर कंट्रोल यहाँ पे नजर आता है। और देखिए यहाँ पे ये इंटीरियर एंड मोर करके यहाँ पे लिखा हुआ है, लेकिन इसको आपको मेरे ख्याल से थोड़ा इग्नोर कर दीजिएगा क्योंकि यहाँ पे एक तरीके से देखा जाए तो यहाँ पे क्योंकि इससे पहले जो पीपीटी वगैरह बनी होगी तो वो इसकी बनी होगी, तो हो सकता है कि वहाँ पे थोड़ा मिसटाइप इसकी वजह से हुआ हो। देखिए लगभग अगर हम देखेंगे तो तेरह के पी रेशियो पे कंपनी का IPO में आता हुआ नजर आ रहा है। अगर हम ग्रे मार्केट की अगर हम बात करेंगे लगभग दस बारह रुपये पर शेयर का ग्रे मार्केट हमें यहाँ पे नजर आता है, यानी कि ग्रे मार्केट ये इंडिकेट कर रहा है कि लगभग बीस से बाईस हज़ार रुपये आपको यहाँ पे पर लॉट यहाँ पे मिल सकते हैं। लेकिन देखिए आज अगर हम देखेंगे तो इटालियन एडिबल की हमें यहाँ पे लिस्टिंग होती हुई नजर आई थी। अगर हम लास्ट अगर हम GMP की अगर हम बात करेंगे अराउंड पंद्रह बीस रुपये पर शेयर का GMP चल रहा था, लेकिन अगर हम आज देखेंगे लगभग तेरह रुपये डिस्काउंट पे हमें वो कंपनी लिस्ट होती हुई नजर आई है। तो इसके बाद अगर हम देखेंगे जितने भी यहाँ पे इंटरेस्टिंग IPO थे, डब्ल्यू टी I कैब हो गया, एल्पेक्स सोलर हो गया, तो उनकी अगर हम ऊपर से जो आ, उनका जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम था वहाँ से लगभग ट्वेंटी परसेंट हमें प्रीमियम अभी गिरता हुआ नजर आया। एल्पेक्स सोलर की अगर हम बात करेंगे लगभग दो सौ रुपये पर शेयर का GMP था, और अगर हम अभी सुनेंगे तो लगभग डेढ़ सौ रुपये के लगभग हमें अभी ग्रे मार्केट ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो यहाँ पे थोड़ा जो एक दिन की जो हमें मार्केट में सेलिंग देखने को मिलती है तो एकदम से हमें ग्रे मार्केट यहाँ पे वाइप्ड अप होता हुआ नजर आता है। और देखिए यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो लगभग IPO का साइज भी काफी बड़ा है, लगभग 56 करोड़ के लगभग IPO का साइज हमें यहाँ पे नजर आता है, और जिसमें लगभग 28 करोड़ के लगभग का रिटेल है, यानी कि लगभग दो हज़ार लॉट हमें यहाँ पे रिटेल कोटा के यहाँ पे नजर आते हैं। और कहीं ना कहीं देखा जाए तो यहाँ पे आ, बाकी का कोटा भी पूरा एच एन आई का ही, तो ये जो एच एन आई और जो रिटेल ये दोनों ही हमें लिस्टिंग के दिन सारा माल हमें बेचते हुए नजर आते हैं। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो यहाँ पे फ्री फ्लोट काफी ज्यादा रहेगा। तो मुझे लगता है कि भली कंपनी यहाँ पे वैल्यूएशन वाइज काफी अंडर कंफर्ट है और भली मार्केट में थोड़ा भी अनसर्टिनिटी भी हमें यहाँ पे चलती हुई नजर आ रही है। तो पॉइंट ऑफ व्यू से जो यहाँ पे कम से कम दस से पंद्रह परसेंट का रिस्क अगर कैपिटल पे अगर आप ले सकते हो तो मेरे ख्याल से यहाँ पर आपको अप्लाई करना चाहिए। मैं क्या अप्लाई करूंगा तो ये मेरा मोस्टली यहाँ पे नाइन्टी नाइन परसेंट मैं यहाँ पे अप्लाई करूंगा, क्योंकि मुझे यहाँ पे वैल्यूएशन वाइज कंपनी का कंफर्ट नजर आता है और कंपनी का ऑल ओवर अगर हम देखेंगे प्रोजेक्ट भी कंपनी के हमें चलते हुए नजर आ रहे हैं और जो इंफ्रास्ट्रक्चर से रिगार्डिंग ये कंपनी हमें प्रोडक्ट बनाती हुई नजर आ रही है तो उसकी डिमांड कहने की मेरे ख्याल से यहाँ पे ज़्यादा रहेगी और मुझे लगता है कि यहाँ पे कहने की अलॉटमेंट के चांसेस भी यहाँ पे ज़्यादा रहेंगे। तो मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत यहाँ पे चांस लूंगा। अगर मुझे लगता है कि लगभग यहाँ पे अगर कुछ नेगेटिविटी होती है तो जैसे आज लगभग बीस परसेंट के लगभग हमें नीचे लिस्ट होता हुआ नजर आया था, तो वैसे यहाँ पे मुझे लगता है कि लगभग दस से पंद्रह परसेंट इसका नेगेटिव लिस्टिंग यहाँ पे होती हुई हमें नजर आ सकती है। तो ये मेरे माइंड में रहेगा और मेरा अगर मार्केट नॉर्मल रहता है तो मुझे लगता है कि लगभग यहाँ पे आ, इतना ज़्यादा इसमें अपसाइड पोटेंशियल नहीं रहेगा क्योंकि IPO का साइज काफ़ी बड़ा है और यहाँ पे आ, जिनको भी लगेगा वो सारा माल अपना बेचते हुए हमें नजर आएंगे। तो मुझे लगता है कि अपसाइड पोटेंशियल भी यहाँ पे लिस्टिंग के हिसाब से पंद्रह बीस परसेंटेज के लगभग रहेगा, लेकिन मुझे लगता है कि पाँच से छः महीने में लगभग ये IPO मेरे ख्याल से अच्छा काम करना चाहिए। तो उस पॉइंट से पाँच से छः महीने के हिसाब से मेरे ख्याल से पैसा लगाना चाहिए। मुझे लगता है कि लिस्टिंग गेन के हिसाब से इतना ज़्यादा कोई फिनोमिनल लिस्टिंग गेन हमें होता हुआ नजर नहीं आएगा। दोस्तों मैं कहता हूँ कि एटमॉस्को के IPO के बारे में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.